उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 ASSISTANT OPERATOR या फिर HEAD OPERATOR की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खास है। जी हाँ मेरे प्यारे भाई, अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 में इस बार अपनी एक सीट पक्की करना चाहते हैं तो कृपया आप इस क्लास को अंत तक ज़रूर देखना। मेरे प्यारे भाई, आज हमारी जीके और साइंस की बेहतरीन क्लास नंबर चौहत्तर है। इसके पहले हमने तिहत्तर तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया। अगर आपने नहीं देखा तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, हर एक क्लास को क्रमानुसार देख सकते हैं। मेरे प्यारे भाई, आप जानते होंगे मैंने क्लास नंबर एक से शुरुआत किया और आज हम पहुंच चुके हैं क्लास नंबर चौहत्तर पर। गाइस, मैं आप सबको यहाँ पर बता दूं कि जितनी भी आपकी क्लासेस हो रही हैं, बहुत ही बेहतरीन क्लास मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। और ये यकीन मानिए मेरे प्यारे भाई, अगर आप कोई भी क्लास मिस नहीं करते हो ना, तो ये दावा है गाइस आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। मात्र तीन महीने, साढ़े तीन महीने आपके पास समय बचे हैं और ये तीन साढ़े तीन महीना गाइस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अहम रोल निभाने वाला है। सो प्लीज़ आप सभी प्यारे भाई बहन पूरी जान पूरी शिद्दत के साथ लगे रहें जब तक आप सभी का एग्जाम हो नहीं जाता है। संपत्ति के उत्तराधिकारी अनेक लोग हो सकते हैं, लेकिन कर्मों के उत्तराधिकारी केवल हम स्वयं ही होते हैं। मेरे प्यारे भाई समझ गए होंगे। अगर गाइस कहा जाए तो देखो गाइस, अगर कोई भी हो ना, अगर गाइस वो अपने माता पिता की बनाए हुए धन पर गाइस अगर वो राजा बनकर इधर उधर घूम रहा है ना, तो उसकी कोई भी नहीं कहेगा। लेकिन जो अपने बल पर मेरे प्यारे भाई, अपने बल पर अपने आप को सक्षम बनाएगा, अपने आप को सफल बनाएगा, उसकी हर कोई वाहवाही करेगा। मेरे प्यारे भाई, आपको पूरी जान के साथ लगे रहना है इस बार एक सीट पक्की करने के लिए। और गाइस मैं आप सबसे कहता हूँ, अगर आप पूरी जान पूरी शिद्दत के साथ लगे रहोगे अंत तक, तो ये दावा है कि आप सबका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। मैं तो आपके लिए कोशिश कर ही रहा हूँ, आपके लिए मेहनत कर ही रहा हूँ। तो मेरे प्यारे भाई, आइए आज की इस बेहतरीन क्लास के क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन का बताइए आंसर सही क्या हो जाएगा। बिरजू महाराज का संबंध जो है ये किस शास्त्रीय नृत्य से था? इसका आंसर बताएंगे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से था? यहाँ पर था होना चाहिए, ठीक है, अब है नहीं क्योंकि गाइस वो अब नहीं रह गए। तो देखो मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 81 का, वो हो जाएगा कथक से। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं कथक से, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है आपके सामने कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक साक्षरता दर है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक या फिर सर्वाधिक साक्षरता दर है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि सबसे अधिक साक्षरता दर केरल में है, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर मेरे प्यारे भाई आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं केरल, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? सभी प्यारे भाई फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी?
लगभग सभी प्यारे भाई इसका आंसर जानते भी होंगे, तो बता दीजिए फटाफट परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी मेरे प्यारे भाई? राजा राममोहन राय के द्वारा की गई। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए, राजा राममोहन राय। जो भी हमारे प्यारे भाई प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश राज्य में कौन सा जनपद तेल रिफाइनरीज के लिए प्रसिद्ध है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश राज्य में कौन सा जनपद तेल रिफाइनरीज के लिए प्रसिद्ध है? देखो, थोड़ा आपको ये गाइस क्वेश्चन आज मॉडरेट लेवल लग रहा होगा और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आज के हैं। सारे क्वेश्चन आपके आज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सही आंसर हो जाएगा हमारे प्यारे भाई किस जनपद में है, तो वो हो जाएगा आपका मथुरा में। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइस मैं आपको बता दूं आज क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा है, सो प्लीज़ आप सभी प्यारे भाई बहन फटाफट आंसर दीजिए, कोई भी गाइस से देर ना करे, जितनी जल्दी हो सके उतनी आंसर देने की कोशिश कीजिए, ठीक है। मैं भी आपका गाइस फटाफट कवर करवा देता हूँ। अगला है आपके सामने कि मुद्रा का क्या तात्पर्य होता है। अब इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे। मुद्रा का तात्पर्य क्या होता है, आप हर एक ऑप्शन को पहले ध्यान से पढ़िए। पहला ऑप्शन आपके सामने मूल्य का मापक, चलिए और ऑप्शन देख लेते हैं। कर्मचारी को मिलने वाला वेतन, लाभांश, किसी राज्य की प्रतिवर्ष कुल आय है। मेरे प्यारे भाई यहाँ पर मूल्य का मापक ही मुद्रा का मतलब होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? किसी भी गाइस वस्तु के मूल्य का मापन करना ही उसका मुद्रा कहलाता है। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई प्यारे मित्र, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। अगला है कि विश्व में प्लेटिनम का उत्पादन किस देश में सबसे अधिक होता है? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे। विश्व में प्लेटिनम का उत्पादन किस देश में सबसे अधिक होता है? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 86 का। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि दक्षिण अफ्रीका में, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है आपके सामने कि किस मुगल शासक के आदेश पर सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव जी को मार दिया गया था। मेरे प्यारे भाई आपसे इस प्रकार भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो सिख के गुरु अर्जुन देव थे इनका कौन सा स्थान था। मेरे प्यारे भाई सिखों के गुरुओं में इनका पांचवा स्थान था और गाइस इनकी जो आ, मतलब हत्या है या फिर गाइस इनको मार दिया गया किस शासक के आदेश पर, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना हमारे प्यारे भाई वो थे यहाँ पर जहांगीर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है। इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है।
तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि 29 अगस्त को बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए 29 अगस्त को। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि सबसे अधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? इसका आंसर आपसे प्यारे भाई बहन बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे अधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि मत्स्य पुराण जो है ये सबसे अधिक प्राचीन पुराण है, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा के रचयिता कौन है? इसका आंसर आपसे प्यारे भाई बहन बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, लगभग सभी जानते होंगे मेरे प्यारे भाई। बिल्कुल, कौन है? मोहम्मद इकबाल। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी मोहम्मद इकबाल बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आप सबको बताना है कि इसमें कौन सा युग्म सही नहीं है। कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई यहाँ पर कुछ धरोहर स्थल दी गई है और यहाँ पर उसे संबंधित स्थान दिए गए हैं। देखो बड़ा इमामबाड़ा कहाँ है? लखनऊ में। क्या यह सही लिखा गया है? बिल्कुल मेरे प्यारे भाई या यहाँ पर बिल्कुल सही है, बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में है, ये बिल्कुल सही लिखा गया है। अगला दिया गया है कि निषाद बाग जम्मू कश्मीर में है, ये भी गाइस बिल्कुल सही लिखा गया है। जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर बताएं ऑप्शन नंबर बी ये बिल्कुल सही लिखा गया है। ठीक है, देखो अगला है कि फिरोज शाह कोटला दिल्ली में है, यह भी बिल्कुल सही है, लेकिन आप यहाँ पर जानते होंगे हमारे प्यारे भाई हुमायूं का मकबरा इलाहाबाद में तो है नहीं, ये कहाँ पर है अगर आपसे पूछा जाए तो मेरे प्यारे भाई हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है? वो हो जाएगा दिल्ली में, यानी कि दिल्ली में। जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन क्वेश्चन नंबर 92 का यहाँ पर बता रहे हैं कि चंद्रप्रभा मृगवन जो है मेरे प्यारे भाई ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर बताए हैं ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, लगभग जानते होंगे मेरे प्यारे भाई, थोड़ा सा ये इजी क्वेश्चन है तो बता दीजिए फटाफट करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है?
मेरे प्यारे भाई देखो, अर्जुन पुरस्कार जो है मेरे प्यारे भाई ये खेल कूद से संबंधित है, ठीक है। और गाइस इसका जो आरंभ किया गया अर्जुन पुरस्कार का, यानी कि अर्जुन पुरस्कार ये कब से दिया जाना प्रारंभ किया गया, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना 1961 से, 1961 से। और मेरे प्यारे भाई ये भी आप यहाँ पर देखो, जैसे नृत्य हो गया, नृत्य के लिए गाइस कौन सा पुरस्कार दिया जाता है, तो साहित्य नाटक अकादमी पुरस्कार दिया जाता है। सिनेमा, सिनेमा मतलब गाइस जैसे फिल्म हो गया ना, फिल्म के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है, तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में भारत कोकिला या फिर नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है। इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। भारत में भारत कोकिला या फिर नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है, बताइए। अब देखो मेरे प्यारे भाई, यहाँ पर आपसे कहा क्या गया, भारत में भारत कोकिला के नाम से, तो याद रखना हमारे प्यारे भाई वो हो जाएंगी सरोजनी नायडू, जो कि उत्तर प्रदेश की सबसे पहले महिला में राज्यपाल बनने वाली हैं, ठीक है। ये हो जाएंगी गाइस सरोजनी नायडू, इन्हें भारत कोकिला के नाम से जानते हैं। वहीं अगर कहा जाए लता मंगेशकर, तो लता मंगेशकर को हम स्वर कोकिला के नाम से जानते हैं। मेरे प्यारे भाई इंदिरा गांधी को लौह महिला के नाम से जानते हैं, या फिर गाइस इंदिरा गांधी का एक और नाम जिसे आप कहते हो आयरन लेडी, चाहे आयरन लेडी कहा जाए या लौह महिला कहा जाए, बात एक ही है। इसके अलावा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर जो लिखा गया है पीटी उषा, इन्हें भारतीय एथलेटिक्स की गोल्डन गर्ल के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर चारों ऑप्शन का मैंने ऑपरेशन कर दिया, आई होप आप यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कर चुके होंगे। अगला आपके सामने कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे। अब मेरे प्यारे भाई थोड़ा सा यहाँ पर समझने की कोशिश करो, और लगभग इजी बहुत है, जानते भी होंगे सभी प्यारे भाई। अब देखो मेरे प्यारे भाई यहाँ पर भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ना वो हो जाएगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन, या फिर जिन्हें आप कहते हो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। मेरे प्यारे भाई ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। और यहीं अगर कहा जाए गाइस यहाँ पर जो डॉक्टर जाकिर हुसैन लिखे गए हैं मेरे प्यारे भाई, ये डॉक्टर जाकिर हुसैन तो जो थे गाइस ये दूसरे उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। वहीं यहाँ पर जो श्री वी वी गिरी लिखे गए मेरे प्यारे भाई, ये तीसरे उपराष्ट्रपति थे। और जो श्री वी डी जत्ती लिखे गए मेरे प्यारे भाई, ये भारत के पांचवें उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस मैंने आपको बता दिया, ये पहले हो जाएंगे, ये दूसरे हो जाएंगे, ये तीसरे हो जाएंगे और ये पांचवें हो जाएंगे। अगला आपके सामने कि भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करते हैं, इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर देंगे, कहने की जरूरत ना पड़े गाइस, आप इतने समझदार हैं, आप अपनी जिम्मेदारी समझते हैं। अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर दीजिए।
कहने की जरूरत ना पड़े मेरे प्यारे भाई, पहले फटाफट लाइक कर दो, उसके बाद ही आप क्लास को देखो। देखो गाइस, लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाएगा, और अगर लाइक करने से गाइस आपके एक लाइक से हमें बहुत ही बड़े मोटिवेशन की गाइस यहाँ पर उत्साहित की होने की ऊर्जा मिलती है। तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर दें। आप सबकी जिम्मेदारी है कि आप क्लास को लाइक तो कर ही दिया करें। सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक कर दीजिए, कहने की जरूरत ना पड़े। गाइस छोटे बच्चे नहीं हो कि लल्ले पंजे हो जाओगे, ठीक है। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करते हैं? मेरे प्यारे भाई याद रखना, भारत के राष्ट्रपति जो हैं ये अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करते हैं। अगर कहा जाए किस अनुच्छेद के अंतर्गत, तो हमारे प्यारे भाई याद रखना इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद छप्पन के अनुसार। सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? अनुच्छेद छप्पन के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है मेरे प्यारे भाई, क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि हैजा रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे, हैजा रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। अब देखो यहाँ पर हैजा रोग से कहा गया मेरे प्यारे भाई, हैजा रोग से जो यहाँ पर, यहाँ पर आंत है मेरे प्यारे भाई, आंत, ये गाइस जो है ये हैजा रोग से प्रभावित होती है। वहीं मेरे प्यारे भाई अगर बात की जाए त्वचा, तो त्वचा गाइस जो है ये हम्पीज रोग से प्रभावित होती है, ठीक है। और यहाँ पर जो अगला ऑप्शन आपके सामने दिया गया मेरे भाई फेफड़े, फेफड़े की बात की जाए तो फेफड़ा जो है मेरे प्यारे भाई ये दो रोग से प्रभावित होता है, एक हो जाएगा आपका टीबी और दूसरा हो जाएगा निमोनिया रोग, ठीक है। और हृदय बात की जाए तो हृदय जो है मेरे प्यारे भाई ये हृदय आघात से प्रभावित होता है, ठीक है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आप हर एक ऑप्शन को ध्यान से देखा कीजिए। अगला है कि वर्तमान में भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना लागू है, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखो मेरे प्यारे भाई इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बारहवीं। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 99 है, इसका आंसर बता दो, थोड़ा मैं नीचे कर लूँ। अब बताओ क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर आप देख लो, मैं गाइस यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ इसको, ठीक है। थोड़ा सा गाइस आपको यहाँ पर भ्रमित होने के ऑप्शन दिख रहे होंगे, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। मलेरिया की दवा जो कुनैन है ये किस वृक्ष से प्राप्त की जाती है? देखो मलेरिया की दवा मेरे प्यारे भाई जो कुनैन है ना ये किस वृक्ष से प्राप्त की जाती है? सिनकोना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सिनकोना। मेरे प्यारे भाई सिनकोना जो है ना ये दक्षिण अमेरिका, सॉरी दक्षिण अमेरिके, दक्षिण अमेरिकी गाय से पेड़ है, ठीक है, सिनकोना। और सिनकोना की छाल से गाय ये कुनैन प्राप्त किया जाता है, ठीक है, ये भी आप याद रखना हमारे प्यारे भाई। अगला आपके सामने भारत का सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? अब मेरे प्यारे भाई थोड़ा सा आपको ये क्वेश्चन टफ लग रहा होगा, लेकिन याद रखो भारत का सिलिकॉन वैली, इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारे प्यारे भाई वो हो जाएगा बेंगलुरु। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि योजना आयोग के स्थान पर वर्तमान केंद्र सरकार द्वारा कौन सा आयोग गठित किया गया? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे कि योजना आयोग के स्थान पर वर्तमान केंद्र सरकार द्वारा कौन सा आयोग गठित किया गया। मेरे प्यारे भाई इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा नीति आयोग। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए नीति आयोग। मेरे प्यारे भाई ये आप याद रखना 15 मार्च 1950 को योजना आयोग की स्थापना की गई। 15 मार्च 1950 को योजना आयोग की स्थापना की गई और योजना आयोग को 1 जनवरी 2015 को मंत्रिमंडल प्रस्ताव द्वारा नीति आयोग की स्थापना की गई। कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई इस योजना आयोग के स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया। ठीक है, अगला है कि गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? बताइए इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? देखो गोबर गैस में अगर आपसे पूछा जाए मेरे प्यारे भाई कौन सी गैस होती है, तो याद रखना यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा मीथेन। जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे मीथेन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला है आपके सामने कि राज्यसभा सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? राज्यसभा सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? फटाफट आंसर दे दीजिए सभी प्यारे भाई, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखो मेरे प्यारे मित्र यहाँ पर आप याद रखना इसका जो सही आंसर हो जाएगा, और अगर राज्यसभा की बात की जाए तो मेरे प्यारे भाई याद रखना राज्यसभा के सदस्यता में गाइस सदस्यता लेने के लिए जो न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए? 30 वर्ष होनी चाहिए। वहीं अगर आपसे कहा जाए लोकसभा के लिए तो लोकसभा के लिए मेरे प्यारे भाई 25 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, अगर राज्यसभा बात करते हैं तो 30 वर्ष, लोकसभा बात करते हैं तो 25 वर्ष। ठीक है मेरे प्यारे भाई, अगला आपके सामने यहाँ पर क्वेश्चन है कि कैलकुलेटर जो है ये किस प्रकार की कंप्यूटर कार्य पद्धति पर कार्य करता है? कैलकुलेटर जिन्हें गाइस आप हर एक काम में यूज करते हो, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 105, बताइए। अब देखो कैलकुलेटर जो है मेरे प्यारे भाई यह डिजिटल कंप्यूटर कार्य पद्धति पर कार्य करता है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका option number C digital computer कार्य पद्धति पर। सही आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला आपके सामने है क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वह ताप जिस पर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो क्या कहलाता है? अब देखो वह ताप जिस पर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाए। थोड़ा सा गाइस आप यहाँ पर समझने की कोशिश करो, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ना, अगर कोई भी ठोस आए और वो अगर द्रव में बनता है तो कैसा होगा, गलेगा ना, तो इसी तो हम कहते हैं गलनांक। मेरे प्यारे भाई यहीं पर अगर कहा जाए वाष्पीकरण, वाष्पीकरण जो है मेरे प्यारे भाई ये द्रव की गैस अवस्था में परिवर्तन को हम कहते हैं वाष्पीकरण, यानी कि द्रव से गैस में बदला जाए उसे कहते हैं वाष्पीकरण। वहीं ऊर्ध्वपातन की बात की जाए मेरे प्यारे भाई तो ऊर्ध्वपातन का मतलब ये हुआ कि कोई भी गाइस ठोस पदार्थ द्रव अवस्था में गैस ना आए, वो सीधे सीधे किसमें हो जाए, वाष्प में बदल जाए, तो उन्हें कहते हैं हम ऊर्ध्वपातन। ठीक है मेरे प्यारे भाई, प्लाज्मा तो आप जानते ही होंगे प्लाज्मा क्या है गाइस, ये पदार्थ की चौथी अवस्था है। अगला आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना कब प्रारंभ की गई। इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, यानी उत्तर प्रदेश के गाइस तब जो मुख्यमंत्री थे वो कौन थे, अखिलेश यादव थे। उनकी अध्यक्षता में मंत्रिमंडल द्वारा समाजवादी पेंशन योजना जो है मेरे प्यारे भाई ये कब प्रारंभ की गई थी? इसका सही आंसर होगा जनवरी 2014 में। ये गाइस 28 जनवरी 2014 को गाइस ये शुरू की गई थी, ठीक है। और इस समाजवादी पेंशन योजना का लाभ जो है ये 40 लाख गरीब परिवारों को मिलने की बात की गई थी, ठीक है। अब गाइस इसे डिस्कस नहीं करेंगे, ये आने की उम्मीद नहीं है। अगला आप देखो कि निम्न में से क्या कार्बोहाइड्रेट के स्रोत नहीं है, नहीं है बात कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। मैंने आपको बता दिया था शुरुआत में ही कि आज थोड़ा आपका टफ लेवल है, लेकिन ये मत समझना टफ है तो गाइस मैं बता ही नहीं सकता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, कुछ भी संभव कहो गाइस तो अगर आपके अंदर जज्बा है, ऊर्जा है ना, और गाइस अगर आप उसको गाइस डेफिनेटली पूरी ताकत लगा करके उसके लिए अपने उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पूरी जान लगा रहे हो, तो दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं कि जो आपका सिलेक्शन होने से रोक सके। बस आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए जिसको आप पाने की चाहत रखते हो। अब समझ गए होंगे। देखो मेरे प्यारे भाई मुर्गा, अरे भाई मुर्गा में कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं होता है, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। मेरे प्यारे भाई आलू में, अनाज में, दूध में, इन सब में कार्बोहाइड्रेट के स्रोत होते हैं। इसके अलावा कहा जाएगा इस फल, फल में जैसे केला हो गया, इधर आ रहे हैं मौसम गाइस आम के, आम में भी होता है और अनाज में भी होता है। अनाज में कुछ भी कहा जाए, चावल, गेहूं, मक्का, कुछ भी कहा जाए मेरे प्यारे भाई, ठीक है। शर्करा में जैसे कहा जाए गाइस, शर्करा मतलब जो गाइस मीठा होता है, जैसे शहद हो गया और गन्ना, चुकंदर, इस प्रकार के गाइस इसमें भी आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं, ठीक है। लेकिन मुर्गा में कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है। अगला है कि उत्तर प्रदेश में लखनऊ मेट्रो के प्रथम चरण में कहाँ से कहाँ तक मेट्रो चलना, मेट्रो का चलना प्रस्तावित है। अब इसका आंसर ये बताना है कि उत्तर प्रदेश में जो लखनऊ मेट्रो का प्रथम चरण हुआ था गाइस, ये कहाँ से कहाँ तक मेट्रो चली थी। अब इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा ट्रांसपोर्ट नगर से चार बाग तक। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी।
ये आपका गाइस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, कितने माप से अधिक ध्वनि को शोर का नाम दिया जाता है? अब मेरे प्यारे भाई, कितने माप से अधिक ध्वनि को शोर का नाम दिया जाता है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वह हो जाएगा 80 डेसिबल। अगर 80 डेसिबल से अधिक गाइस कोई तेज बोलता है ना, तो उसे कहा जाएगा वो चिल्ला रहा है, मतलब शोर कर रहा है। अगर कहा जाए साधारण बातचीत में, तो साधारण बातचीत में गाइस कोई भी अगर उपयोग करता है 30 से 60 के बीच, 30 डेसिबल से 60 डेसिबल के बीच गाइस अगर वो बात करता है तो उसे साधारण बातचीत में हम कहेंगे। अगर जोर से बातचीत बातचीत कहा जाए तो गाइस वो 10 और बढ़ जाएगा, 60-70 हो जाएगा, बस ठीक है। अगला आपके सामने कि एक ही कंप्यूटर में स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्या होती है? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे। एक ही कंप्यूटर में स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्या होती है? सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बाइट। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप याद रखना, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा यहाँ पर आपका 8 मार्च को। मेरे प्यारे भाई 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। इसके अलावा मेरे प्यारे भाई जो यहाँ पर 8 मई लिखा गया है ना, ये भी आप याद रखना, याद आ गया तो बता दें, 8 मई को गाइस विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। ठीक है मेरे प्यारे भाई, अगला आपके सामने है कि भारत में किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? अब किसी राज्य की अगर कहा जाए तो मैं याद रखना, ठीक है, वो हो गए तो बनी थी अपने उत्तर प्रदेश की। अब इसका आंसर बता दो आप सभी का हो जाएगा, फटाफट दे दीजिए सही आंसर क्या हो जाएगा। देखो गाइस, किसी भी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? वो है श्रीमती सुचेता कृपलानी। मेरे प्यारे भाई श्रीमती सुचेता कृपलानी जो है गाइस, ये सबसे पहले मुख्यमंत्री बनने वाली महिला है। कहाँ की बनी थी? तो ये बनी थी अपने उत्तर प्रदेश की। वहीं गाइस यहाँ पर जो लिखा गया है श्रीमती फातिमा बीबी, याद रखना मेरे प्यारे भाई फातिमा बीबी जो है ये उच्चतम न्यायालय में नियुक्त होने वाली भारतीय पहली भारतीय महिला न्यायाधीश थी। ठीक है, फातिमा बीबी ये पहली भारतीय महिला न्यायाधीश थी उच्चतम न्यायालय में नियुक्त होने वाली। श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित बात की जाए मेरे प्यारे भाई तो ये कैबिनेट मंत्री बनने वाली पहली भारतीय महिला थी। वहीं मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपने देखा श्रीमती दुर्गा बनर्जी की बात की जाए तो ये मेरे प्यारे भाई अ, अ, इंडियन एयरलाइंस की पहली महिला पायलट थी। ठीक है, ये अब अगला आपके सामने है, अब फिजिक्स आ गया है गाइस, फिजिक्स से भी क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, आप जानते होंगे। क्वेश्चन है कि एक तैराक ऊंचाई से कूदते समय हवा में आसानी से कलाबाजी कर सकता है यदि वह, अब यदि वह कैसा करेगा? देखो मैं आपको यहाँ पर बता दूं मेरे प्यारे भाई, अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती है और अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन पहले क्लास को लाइक कर दो, उसके बाद ही आगे फिजिक्स के क्वेश्चंस को देखो।
गाइस मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ, आपके लिए अपना कीमती समय निकाल कर आता हूँ, तो आप सब प्यारे भाई बहन का भी फर्ज बनता है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। चैनल पर पहली बार आए मेरे प्यारे भाई तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। ठीक है, एक तैराक ऊंचाई से कूदते समय हवा में आसानी से कलाबाजी कर सकता है यदि यदि वह गाइस अपने हाथ पैरों को भीतर की ओर मोड़ लेगा। मेरे प्यारे भाई अगर वह हाथ पैर अपने भीतर की ओर मोड़ लेता है तो उसका जो जड़त्व आघूर्ण होता है मेरे प्यारे भाई वह कम हो जाता है और उसका कोणीय वेग कैसा हो जाता है, बढ़ जाता है। इसी के कारण वो गाइस अपना कलाबाजी कर सकता है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बताए हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर विस्थापित करने में असफल रहता है तो वह कार्य करता है। ये गाइस मैंने बहुत दिन पहले आपको पढ़ाया था, लगभग सभी जानते होंगे। मैंने आप सबको बताया था गाइस कि जो कार्य होता है ये गाइस होता है बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन। मेरे प्यारे भाई कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन, यानी कि अगर विस्थापन होगा तभी कार्य होगा। कहा क्या गया, एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है लेकिन वह विस्थापित करने में असफल रहता है, यानी वह दीवार को धक्का दे रहा है लेकिन दीवार गिर नहीं रही है, मतलब उसका कार्य नहीं हो रहा है। मेरे प्यारे भाई अगर विस्थापन नहीं होता है ना तो कार्य भी नहीं होगा। सही आंसर क्या हो जाएगा, कोई भी कार्य नहीं करता है। सही आंसर क्या होगा हमारे प्यारे मित्र, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला है कि निम्न में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है। अब देखो यहाँ पर कहा क्या गया आपसे, गतिज ऊर्जा नहीं है मेरे प्यारे भाई, याद रखना। देखो नहीं यानी कि काइनेटिक एनर्जी इसमें किसमें नहीं है। देखो चलती हुई गोली मतलब ये कार्य कर रही है, इसमें गति हो रही है तो मतलब ये गतिज ऊर्जा में है। बहता हुआ पानी, चलता हथौड़ा, ये तीनों गाइस गति कर रहे हैं तो मतलब गतिज ऊर्जा इसमें है, काइनेटिक एनर्जी इसमें है। लेकिन मेरे प्यारे भाई खींचा हुआ धनुष, खींचा हुआ धनुष जो यहाँ पर है इसमें गतिज ऊर्जा नहीं है, इसमें गाइस काइनेटिक एनर्जी ना होकर के पोटेंशियल एनर्जी है, मतलब मेरे प्यारे भाई स्थितिज ऊर्जा है। सही आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला है कि श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है। आज आपका फिजिक्स में गाइस कहा जाए क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा गाइस मैंने इजी लेवल लिया है, तो बताइए इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्लास की पीडीएफ जो है मेरे प्यारे भाई मैं आपको बता दूं, इस क्लास की पीडीएफ जो है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। मैं आपको दिखा दूंगा इसके टेलीग्राम चैनल का नेम क्या है, एक मिनट, ये देखो मेरे प्यारे भाई टेलीग्राम पर आप जाइए, यहाँ पर सर्च कर लेना exam guruji by arvind sir, ये आपको सर्च कर लेना है गाइस टेलीग्राम पर, वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहीं पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, अब देखो इसका बताइए, श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है? सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका सात रंगों का। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला है, निम्न में से कौन सा सदा उस वस्तु की छोटी छवि बनाएगा जो उसके सामने रखी जाए? छोटी छवि मतलब मेरे प्यारे भाई ये हुआ कि इन चारों दर्पणों में से कौन सा दर्पण किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब छोटा बनाएगा? सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तल दर्पण। मेरे प्यारे भाई उत्तल दर्पण जिन्हें आप कहते हो अपसारी लेंस। मेरे प्यारे भाई अपसारी भी नहीं कहते हैं, अपसारी दर्पण भी कहते हैं। सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन डी। अगला है कि ऑप्टिकल फाइबर सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑप्टिकल फाइबर जो है मेरे प्यारे भाई ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारे प्यारे मित्र। बताइए इसका परफेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्टिकल फाइबर सिद्धांत जो है, ऑप्टिकल फाइबर जो है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? मेरे प्यारे भाई इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा कुल आंतरिक परावर्तन के कारण। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी। अगला है कि प्रकाश का रंग निर्धारित होता है इसके, अब इसके किस पर निर्धारित होता है? मेरे प्यारे भाई मैं आपको बता दूं, ज़्यादा मैं गाइस यहाँ पर एक्सप्लेन फिजिक्स में नहीं कर रहा हूँ क्योंकि गाइस अब बहुत ही ज़्यादा टाइम हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग आधे घंटे की क्लास होने वाली है। आज जीके ही बहुत ही ज़्यादा था और मैंने आप सबसे पहले ही बता दिया था कि आप फटाफट आंसर दिया कीजिए। प्रकाश का रंग जो है यह निर्धारित होता है किस पर? मेरे प्यारे भाई प्रकाश का जो रंग है ये उसके वेवलेंथ या फिर उसके तरंग दैर्ध्य पर निर्धारित निर्धारित करता है। सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन बी, जो भी प्यारे भाई बहन बताए हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि कांच से वायु में प्रवेश करते हुए प्रकाश का किस रंग के लिए क्रांतिक कोण न्यूनतम होगा? इसका आंसर बता दो मेरे प्यारे भाई, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बैगनी। जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला है कि निम्न में से किसमें प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना प्रयुक्त की जाती है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना प्रयुक्त की जाएगी इसमें किस घटना में? बता दो फटाफट आंसर बता दो सभी। तो देखो मेरे प्यारे भाई मरीचिका, मरीच मरीचिका जो है मेरे प्यारे है मरीचिका जो है इसके निर्माण में पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। इंद्रधनुष की रचना किससे होती है? अब इसका आंसर आप बता दो।
मेरे प्यारे भाई, इंद्रधनुष की रचना जो है यह होती है जल की बूंदों द्वारा सूर्य के प्रकाश के अपवर्तन और परावर्तन से। यानी जब जल की बूंदें गाइस वायुमंडल में ही रहती हैं तब जो सूर्य का प्रकाश गाइस उस पर पड़ता है तो उसके अपवर्तन और परावर्तन के कारण गाइस इंद्रधनुष की रचना होती है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, एक प्राकृतिक स्पेक्ट्रम बनता है। तारों का रंग जो है यह निर्भर करता है किस पर, इसका आंसर आपको बताना है, यहाँ पर दूरी लिखा गया है, ठीक है, दूरी पर। अब मेरे प्यारे भाई बता दो इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तारों का रंग निर्भर करता है। सही आंसर हो जाएगा उनके तापमान पर। सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। मेरे प्यारे भाई किसी भी अगर गाइस मतलब आ, तारे का रंग नीला है तो उसका तापमान सबसे अधिक होगा, ठीक है, अगर लाल है तो उसका तापमान सबसे कम होगा, याद रखना। अगला है कि सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी। अब मेरे प्यारे भाई मैं अच्छा मैं एक बात और बता दूं कि गाइस कल मैंने एक क्वेश्चन गलती से गाइस गलती हो गई थी, क्वेश्चन आपसे मैंने आपको बताया था, क्या था, उत्तर प्रदेश, वो था गाइस आपका जीके में था, ठीक है, कल वाली क्लास में, कि उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से मेरे प्यारे भाई सबसे छोटा जिला, ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला, तो मैंने गलती कर दिया था गाइस, मैं मैंने आपको बता दिया था महोबा, तो इसके लिए सॉरी। इसका जो सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा हापुड़, ठीक है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला जो है मेरे प्यारे भाई वह कौन सा है, हापुड़ है। ये कल गाइस मैंने थोड़ा गलती कर दिया था और इसके लिए आप सबसे मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। तो देखो सामान्य आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जो होती है मेरे प्यारे भाई यह होती है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। अगर अधिकतम दूरी की बात की जाए मेरे प्यारे भाई तो अधिकतम दूरी होती है अनंत। यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन सी। अगला है कि निम्न में से किस रंगीन प्रकाश की आवृत्ति जो है ये सबसे कम है, इसका आंसर आप सब फटाफट दे दो। मैंने अभी आपको गाइस इसके पहले ही आपको बता दिया था जब आपने कहा था तापमान वाला क्वेश्चन आपका आया था। देखो आवृत्ति सबसे कम हो जाएगी यहाँ पर आपके लाल रंग की। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर होगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि चमगादड़ अंधकार में भी उड़ सकते हैं, अब क्यों? अब देखो आपको ये चार ऑप्शन नजर आ रहे होंगे, चारों ऑप्शन को ध्यान से पढ़ो उसके बाद आंसर दो। मेरे प्यारे भाई जो चमगादड़ होती है ये गाइस चमगादड़ जो है मेरे प्यारे भाई ये पराश्रव्य तरंग उत्पन्न करती है, यानी कि जिन्हें आप कहते हो अल्ट्रासोनिक वेव्स।
मेरे प्यारे भाई चमगादड़ जो है ये अल्ट्रासोनिक वेव या फिर पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करता है, इसी के वजह से गाइस वो अंधकार में भी देख सकता है, यानी अंधेरे में भी देख सकता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। मेरे प्यारे भाई जो लिखा गया है कि वह अपने द्वारा उत्पन्न पराश्रव्य तरंगों या फिर अल्ट्रासोनिक वेव्स की सहायता से अपना मार्गदर्शन कर पाते हैं, इसी वजह से वह अंधकार में भी उड़ पाते हैं। अगला आपके सामने है क्वेश्चन, क्या कह रहा है कि ध्वनि तरंगे हैं। अब मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आपको ये बताना है कि ध्वनि तरंग जो है ये किस प्रकार की तरंग है। याद रखना ध्वनि तरंग जो है मेरे प्यारे भाई या एक प्रकार की अनुदैर्ध्य तरंग है। सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने कि जब कोई तरंग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती है तो वह परिवहन करती है। अब आपसे कहा क्या गया, थोड़ा सा समझूं, कहा क्या गया कि कोई भी तरंग है अगर वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाएगी तो वह अपने साथ क्या परिवहन करेगी, क्या करेगी भाई, ऊर्जा का तो ही परिवहन करती है, एनर्जी का तो ही परिवहन करती है। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे मित्र, ऑप्शन बी। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला है कि एक कण विराम द्रव्यमान शून्य और ऊर्जा एवं संवेग अशून्य है, इसकी गति होगी। अब देखो मेरे प्यारे भाई कहा आपसे क्या कहा है, मतलब एक कोई कण है मेरे प्यारे भाई और वह किसमें है, विराम अवस्था में है, उसका द्रव्यमान क्या है, शून्य है, ऊर्जा और संवेग जो है मेरे प्यारे भाई यह अशून्य है, तो इसकी गति कैसी होगी। गति यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने दी गया सी। सी मतलब होता है हमारे प्यारे भाई, सी का मतलब होता है प्रकाश का निर्वात में वेग। प्रकाश का जो निर्वात में वेग होता है थ्री इंटू टेन के पावर एट वाला गाइस, वही यहाँ पर सी लिखा गया है। तो प्रकाश का निर्वात में वेग के बराबर होगा, प्रकाश का निर्वात में वेग से अधिक होगा, प्रकाश का निर्वात में वेग से कम होगा, या फिर अनंत की ओर अग्रसर होगा। सही आंसर होगा हमारे प्यारे भाई इसका जो भी बता रहे हैं यहाँ पर आपका कि प्रकाश का निर्वात वेग के बराबर होगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला है मेरे प्यारे भाई कि निम्न में से किसकी विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंग दैर्ध्य सबसे लंबी होती है? किसकी विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंग दैर्ध्य सबसे लंबी होती है? फटाफट आंसर दे दो फटाफट। जो इसका सही आंसर होगा हमारे प्यारे भाई वह हो जाएगा अवरक्त, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर होगा। मेरे प्यारे भाई ये आप समझो जो अवरक्त लिखा गया है ना, यानी जिन्हें आप कहते हो इंफ्रारेड वेव्स, मेरे प्यारे भाई अवरक्त जो तरंगे हैं या फिर अवरक्त जो मेरे प्यारे भाई किरणें हैं, ये आप जो टीवी गाइड से यूज़ करते हो उसके लिए आप रिमोट कंट्रोल का यूज करते हो, उस रिमोट से अवरक्त तरंगे ही निकलती हैं, ये भी आप याद रखना। अगला है निम्न में से कौन सा ठोस अक्रिस्टलीय है? अक्रिस्टलीय है मेरे प्यारे भाई, इसका आंसर आप दे दो।
मेरे प्यारे भाई अक्रिस्टलीय है यहाँ पर आपका कांच, कांच जो है हमारे प्यारे भाई यह अक्रिस्टलीय हो जाएगा। यानी गाइस यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने कि चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा। देखो चलती लिफ्ट है ना, कहा क्या गया चलती लिफ्ट है, ये तो बताया नहीं गया कि लिफ्ट ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है या फिर अचानक लिफ्ट का तार टूट गया, ये सब तो बताया नहीं गया। केवल इतना ही आपसे कहा गया कि चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा। मेरे प्यारे भाई कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, उसके भार में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, यानी भार नहीं बदले। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे मित्र यहाँ पर आज की जो क्लास है ये हमारे हिसाब से बहुत ही बेहतरीन थी और I hope आपको हमारी मेहनत जो है बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो एक बार सभी प्यारे भाई क्लास को दिल से लाइक कर दो और जो चैनल पर पहली बार आए हो अपने प्यारे channel exam guruji by Arvind sir पर अगर आप पहली बार आए हैं तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन जो भी पहली बार आए हैं वह कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। गाइस सब्सक्राइब करने से आपको ही बेनिफिट मिलेगा, आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करेगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं इस क्लास की पीडीएफ जो है मेरे प्यारे भाई वो आपको हमारे Telegram channel exam guruji by Arvind sir पर मिल जाएगी। या फिर गाइस अगर आपको कहीं कुछ भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर डीएम करने के लिए गाइस आप इंस्टाग्राम पर सर्च कीजिएगा Arvind Jaiswal triple zero dot com. मैं गाइस कल से लिख दूंगा नीचे, ठीक है, तो आप देख लीजिएगा अरविंद जायसवाल ट्रिपल जीरो, ये गाइस आप वहाँ पर लिखिएगा, आपको वहाँ पर हमारा इंस्टाग्राम आईडी भी मिल जाएगा, आप वहाँ पर भी मुझे डीएम कर सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर आपको कहीं भी कुछ भी डाउट हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं। गाइस अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी तो सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक कर देंगे और हमारी मेहनत कैसी लगी ये अपनी राय जरूर दीजिएगा वीडियो में नीचे कमेंट में, ठीक है। तो मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।